Press the bell icon on the YouTube app and never miss an.
सारे आज भी लोगों को उठाया जाता है, जो किया जाता है, कौन कर रहा है ये? बताए ना, कोई दूसरा कर ही नहीं सकता। आपकी एक एजेंसी जो है उसकी मर्जी के बगैर पाकिस्तान में चिड़िया पर नहीं मार सकती। ये हालत है। दुख ये है वो भी पाकिस्तान का नहीं सोचते। मैं तो मेरा रोना तो ये है, मेरा रोना तो ये है, तो वो भी पाकिस्तानी ना, जर्मन तो नहीं है वो, लेकिन पाकिस्तान के लिए उनके उनके उनके, उनके दिल में भी नर्म गोशा नहीं। उन्होंने जो गलती कर ली है उसको रिवाइज करें। भाई बिल्डिंग आपने बनाई थी, इस बिल्डिंग का नक्शा आपने प्रूव कराया था, इसकी ईंटें दीवारें इसकी प्लम्बिंग आपने की थी, इसको ओन करें। इस वक्त आपकी इन्फ्लेशन के हालात श्रीलंका से, जो कि एक बैंकरप्ट कंट्री है, उससे भी बदतरीन है आपके।
हुँ।
ये मैं नहीं कह रहा, एशियन डेवलपमेंट बैंक कह रहा है। पठान भाई जिनको आपने खुद अपने हाथों से पाला है, आज उनकी इकानमी आपसे बेहतर है। खुदा रहा, मैं उन एजेंसी वालों को कह रहा हूं जिनके जिनकी मर्जी के बगैर चिड़िया पर नहीं मारती इस मुल्क। आप किस तरह कह देती कि ये सियासत से निकल जाएंगे? सियासत तो इनके घर की लौंडी है, जमहूरियत तो इनकी। पाकिस्तान में मिजाल है। बाबा सियासत अयूब खान ने इन चीजों को, दरख्त उन्होंने जो जो पौधे लगाए थे, आज वो दरख्त बन चुके हैं उनके, जिनके साव में साए में आप बैठे हैं। और दुख के साथ मैं कहता हूं उनके पोते दोते सारे पीटीआई में हमारे अमीरुल मोमिनीन के साथ।
हुँ।
अयूब खान साहब ने ये पौधा लगाया था भाई, ये बहरिया टाउन और ये सारा कुछ ड्रामा सारा जो था, इसके फाउंडर अयूब खान साहब थे। तो ये तो बहुत, ये तो घना जंगल बन चुका है। अब आप जंगल में रह रही हैं आरज़ू, मैं आपको यही कहता हूँ, जंगल में, Pakistan is a jungle.
Sir sir जंगल से मुझे याद आया कि ब नरेंद्र मोदी जी जो हैं, जो प्राइम मिनिस्टर India के, वो जंगल में उनकी पिक्चर्स आ रही थी कि वाइल्ड लाइफ जो है उसका उस
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम आपके लिए एक लाजवाब वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको अंत में मिलेगी। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय Bharat.
उसमें वो गए थे, प्रमोट भी किया है काफ़ी उन्होंने और
देखिए वहां पे तो भाई वो ये ये सारे चीजें तो होती हैं ना, जब जाहिर है आपको आपके पास आपकी इकोनॉमी ठीक हो।
हुँ।
हाँ, हमारे जो अमीरुल मोमिनीन ने उनको तो एशियन टाइगर का नाम दे दिया है, वो टाइटल दे दिया उनका, वो वाकई है, उनको नेटो की मेंबरशिप मिल रही है। इस वक्त वो अमेरिका वाले उनसे पूछ के चलते हैं, अगर देखा जाए तो ये हालात तो यही है। तो इस वक्त वो जिन तरक्कियों पे हैं, आपके लिए तो जो मर्जी करें जी, वो जंगलों में जाके जाए, जिस मर्जी चीज को प्रमोट करें वो कर सकते हैं। जितनी वहां उनका फ्यूचर ब्राइट है, इकोनॉमी स्ट्रांग है वहां पे, तो आ, मैं समझता हूं कि मैं तो क्या क्या कि कई दफ़ा थक चुका हूँ कि उनकी नकल ही कर लो, नहीं करते, अब ये क्या करें मेरे ख्याल में। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा आपको कि मोदी जी Bharat के लिए अच्छे हैं। मोदी जी ने जो किया है, मैं मैंने आपको कई दफ़ा कहा कि दुनिया में कई नेशनलिस्ट मूवमेंट चली थी, सारी मुँह के बल गिरी हैं, लेकिन एक ही मूवमेंट आज खड़ी है जो मोदी साहब की है, जो वो नेशनलिस्ट मूवमेंट बनाई थी और उन्होंने Bharat को नेशनलिज्म दिया है, जो सबसे बड़ी बात है। मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी होता है तरक्की के लिए आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करना, आपको नेशनलिज्म देना, आपको बताना कि आप दुनिया की एक कामयाब तरीन कौम हो, वो उन्होंने दिया है। हमारे हमें हम हमारे नौजवान मायूस हैं और भारतीय नौजवान दूसरी साइड पे वो नेशनलिज्म उससे सरचा उससे हैं। और मैं क, कल परसों मुझे मैं मुझे भारतीय एम्बेसडर जो यहाँ पे वाशिंगटन डीसी में उनकी स्पीच सुनने का मौका मिला, आँखें खोल दे, खोल देने वाली उन्होंने बातें की। उन्होंने कहा कि हर साल एक इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है, हर साल एक नया इंस्टीट्यूट बनाया जाता है Pakistan Bharat में, हर दो घंटे बाद एक नया कॉलेज बनता है। उन्होंने बताया जिस तरीके से हम तरक्की कर रहे हैं। मेरे ख्याल में वो जो आज से उनके जो फोर फादर्स हैं, Bharat के जो रीसेंट फोर फादर्स हैं, जो पिछले मैं समझता हूँ, और दो चीजों पे मैं बड़ा इंस्पायर्ड हूँ कि बड़े शॉर्ट पीरियड में अंदर उन्होंने तरक्की की, बड़े शॉर्ट पीरियड। मैं हैरान हूँ, मैंने आपको बताया सारा कुछ मैंने अपनी आँखों से देखा, सारा कुछ nineteen eighty five के बाद, सारा एटी सिक्स के बाद, लेकिन नेशनलिज्म, लोगों के मैंने किरदार देखे हैं, किरदार साजी हमने तो छोड़ दी ना, अपने तो हमारे तो फिर वो अब लंदन वासी लोग हैं, खैरात पे चलने वाली कौम है।
हुँ। हुँ।
लेकिन उन्होंने
सर हम हमारे यहाँ सर लोगों का ये भी ख़्याल है, बहुत से लोगों का ये कहना है कि जी बल्कि इमरान खान साहब ने भी ये कहा है कि जी जब अगर उनकी गवर्नमेंट आ गई तो फिर दोबारा से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो वहाँ बाहर से डॉलर भेजेंगे, तो आपको लगता है कि रेमिटेंस मिल जाने से मुल्क चलाया जा सकता है? कि सब पाकिस्तानी जो बाहर चले गए हैं या बाहर हैं जिसमें आप जैसे लोग भी शामिल हैं, क्या उनके पैसे यहाँ भेजने से मुल्क चलाया जा सकता है?
नहीं, गलत बात है। मैं एक बात बताना चाहूँगा, मैं खुद ओवरसीज पाकिस्तानी हूँ, लेकिन हमें तो माफी दे दी है खान साहब ने। उन्होंने सिर्फ डॉक्टरों को पिक किया है। आपने उनकी तकरीर नहीं सुनी होगी। खान साहब जब भी पैसों की बात करते हैं, साथ डॉक्टरों की बात करते हैं। उन्होंने कहा डॉक्टर जो लोग पाकिस्तानी हैं वो हमें पैसे देंगे, चलाएँगे। मेरे जैसे जो अनस्किल्ड लोग हैं, लेकिन मैं ला करके आया था ना, कुछ स्किल नहीं है, ला तो Pakistan में बच्चा बच्चा करके फिर रहा है वहां पे। कोई जब कानून ही नहीं है तो कानून वकीलों का क्या करेंगे वो। हालांकि मैं तीसरी जनरेशन से इस काम में हूँ। खान साहब ने कहा डॉक्टरों के पैसे चाहिए, इन्हें पैसे दूसरे जो टैक्सी ड्राइवर ये जो तड़पते फिर रहे हैं पीटीआई के नक्शे उठा उठा के जो कहते हैं कि शाफ चली शबाब शबाब चली पीटीआई चली, उनको तो उन्होंने माफी दे दी। हाँ, अब अब मैं ये कहूंगा खान साहब लोग अपने माँ बाप को पैसे भेजते हैं, आपको थोड़ी भेजते हैं। सबसे पहले आपने हमें जूते मार के वहां से निकाला है।
कोई स्किल आपने दी नहीं है। हम यहाँ टैक्सियों में बॉर्डर क्रॉस कर करके पहुँचते हैं, हम कौन सी डिग्रियाँ लेके आए भारतीयों की तरह? हमारा कौन सा institute of technology Indian Institute of Technology है? हमारी तो वहाँ छह डिग्रियाँ लेकर आएँगे बैचलर के बराबर नहीं समझते। आरज़ू आपको मैंने बताया था, मैंने आपके इस्लामाबाद की एक यूनिवर्सिटी का लड़का रखा है, हायर किया एमबीए करके। दो वो एक एप्लीकेशन एक लेटर नहीं लिख सकता था इंग्लिश में। ये स्टैंडर्ड्स हैं।
बिल्कुल सही। हुँ।
आप मुझे ये बताएँ आपके हालात क्या हैं? कितने इंग्लिश चैनल हैं पाकिस्तान के अंदर? एक भी नहीं है। ये जो ऑक्सफोर्ड से पढ़ के गया है उसको भी ट्वीट करनी पड़ती है तो उर्दू में करता है। तो फिर वही वही वो उर्दू पढ़ने वाले जब आते हैं यहाँ पे डॉक्टर तो उनके हालात क्या होते हैं?
सर वो तो डिग्री भी नहीं मानी जाती, मेडिकल की डिग्री अक्सर यूनिवर्सिटीज़ की नहीं है, 2-4 के अलावा।
आरज़ू हमें हमें बड़ी मुश्किल से इंसान मानते हैं भाई वो, आप कहते हैं डॉक्टर मानेंगे वो।
हुँ।
हाँ, ओवरसीज पाकिस्तान देखें पूरा पूरे पाकिस्तान में से एक बंदा है जो कहता है कि हाँ मेरे पास प्लान है, किसी के पास प्लान नहीं। प्लान क्या है? ओवरसीज पाकिस्तानी आके पैसे लगाएँगे। भाई प्रॉपर्टियाँ हमारी कब्जे कर गए आप, जूते मार मार के हमें निकाला वहाँ से आपने। अब हमारे पैसों पे नजर है, अब हमारे रिटायरमेंट पैकेजों पे नजर है आपकी। अब हमने जो सारी जिंदगी मजदूरियाँ कर करके कमाया, आपका दिल है वो भी खा के तो आप अडकार मार जाए। आप बड़े जालिम लोग हो यार। अब मरे वालों को कहते हैं शहीदों से भी मजाक करते हो। पहले निकाला मुल्क से, मुहाजिर किया, जलील किया। मुझे ये बता क्यों क्यों निकलता बंदा अपना मुल्क छोड़ के? देखे ना, पहले तो आपने हमें पहले तो आपने हमें दिखाया कि आए पाकिस्तान का मतलब क्या, आए जी इस्लाम दे आपको, फिर जूते मारे ऊपर से हमें Bharat से बुला के इकट्ठा करके कहे जी आए पाक इस्लाम दे आपको, टू नेशन थ्योरी दी।
बिल्कुल।
जब इकट्ठे हो गए फिर जूते मारे, निकाला वहाँ से, अपने बच्चे लंदन ले गए हो पढ़ाने के लिए, डाका मारने आते हो, डाका मार के फिर वापस चले चले जाते हो। अब यहाँ पे सुकून से आके बैठे हैं, अब फिर भी तुम्हें ये पसंद नहीं है, अब फिर हमारा गिरेबान फाड़ना चाहते हो। वाह भाई वाह, बड़े बड़े स्मार्ट, बहुत स्मार्ट, बहुत स्मार्ट हो भाई। लेकिन आरज़ू मुझे इनसे ये पूछना है, हमें कभी नाक में रोटियाँ डालते देखा आपने? हम मुँह में ही डालते हैं, हम बेवकूफ हैं लेकिन इतने बेवकूफ नहीं है। हम बेवकूफ हैं, बेवकूफ तरीन नहीं है। या मैं तो आरज़ू ये जो लोग पैसे मजबूरन भेजते हैं क्योंकि उनके माँ बाप हैं वहाँ पे, हॉस्टेज हैं मुल्क में, आपने उनको दबोच के रखा हुआ है, तो यहाँ से वो पैसे उनको भेजते हैं, ये समझते हैं शायद हमें भेज रहे हैं।
लेकिन सर जी। हुँ। बिल्कुल।
हम भेजते हैं इस तरीके, पूछे इनको ये ये नशा कहाँ से, क्योंकि वो डॉलर जाते हैं, डॉलर फौरन संभाल के लंदन भेज देते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है।
उस पे लगे हुए हैं, उस पे लगे हुए हैं। लेकिन ये कि इनको ये बता दूँ, एक एक डॉलर एक एक पाउंड के साथ बद दुआएँ भी जाती हैं, बद दुआएँ भी जाती हैं।
हुँ।
कि हमारे
सर प्लान तो किसी के पास नहीं। जी, सर
नहीं हमारे खून हमारे खून पसीने की कमाई है जिसपे ये जिसको ये लंदन ले जाते हैं अपने बच्चों की ट्यूशन फीस ने ये आपकी जितनी रूलिंग एलीट है ये जितने आपकी ये सी एस एस अफसरों के बच्चे पढ़ रहे हैं बाहर जो सब धोखा फ्रॉड हो रहा है हमारे डॉलर पाउंड जो फौरन जाते हैं पकड़ के बाहर हमें तो वो वो पेपर पेपर करेंसी बना रखी रुपए जिसकी वैल्यू ही कोई नहीं है। आप मुझे ये मेरा आपसे क्वेश्चन है केले का रेट बता दें रमजान से पहले क्या था आज क्या है?
बिल्कुल। सर बहुत जी।
कोई कंट्रोल नहीं है? गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है और सारे जखीरा अंदोज जो है वो सारे अब उमरा करने जाएंगे सऊदी अरेबिया सारे।
सर 600 रुपए के तो एक दर्जन केले आ रहे कौन कौन खा सकता है, कौन ले सकता?
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आपके इस वीडियो के बारे में क्या विचार हैं, हमें अपने विचार कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हम ऐसे आपके लिए नई वीडियोस लाते रहेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अगली वीडियो पर फिर मिलेंगे, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.